गुड गुड मॉर्निंग बच्चों। बच्चों today I will teach you breathing organs in different types of living things. जैसा कि बच्चों हम लोग पहले भी पढ़ चुके हैं कि those things which can breathe and grow are called living things. वो क्या कहलाती हैं? लिविंग थिंग्स कहलाती हैं। एंड बच्चों you know very well that there are different types of living things in this world, कि इस वर्ल्ड में डिफरेंट टाइप्स के लिविंग थिंग्स होते हैं। तो इस वजह से उनमें ब्रीथिंग ऑर्गन्स भी जो है डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के होते हैं। तो आज बच्चों हम उन्हीं ब्रीथिंग ऑर्गन्स के बारे में पढ़ेंगे कि कौन-कौन सी लिविंग थिंग्स जो है कौन-कौन से ब्रीथिंग ऑर्गन्स यूज़ करती है ब्रीथ करने के लिए। ठीक है क्लास, जैसे कि पहले यहाँ देखिए इस वर्ड में कुछ ऐसी लिविंग थिंग्स होती हैं जो नोज़ के थ्रू ब्रीथ करती हैं। जैसा कि क्या है एग्जाम्पल में देखिए, ह्यूमन बींग्स, ह्यूमन बींग्स जान रहे हो जैसे हम लोग, and animals such as cow, cat, और दूसरे एनिमल जैसे कि काउ और कैट। दूसरा आता है कुछ ऐसे लिविंग थिंग्स होते हैं जो गिल्स का यूज़ करते हैं ब्रीथ करने के लिए। इसका क्या एग्जाम्पल हो गया? एग्जाम्पल फिश। ठीक है, फिश जो है उनमें ब्रीथ करने के लिए गिल्स होते हैं। थर्ड आता है हमारा कुछ ऐसे लिविंग थिंग्स होती हैं जिनमें ब्रीथ करने के लिए एयर होल्स होते हैं, जो एयर होल्स के थ्रू ब्रीथ करती हैं। फॉर एग्जाम्पल इंसेक्ट्स। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट है हमारा कुछ ऐसी लिविंग थिंग्स होती हैं जिनमें स्किन के थ्रू वो जो है सांस लेते हैं, ब्रीथ करती हैं। उसके लिए एग्जाम्पल क्या हो गया? अर्थ वॉर्म्स। ठीक है, कि अर्थ वॉर्म्स जो है किसके थ्रू जो है ब्रीथ करता है? स्किन के थ्रू। एंड लास्ट हमारा आते हैं कि कुछ ऐसी लिविंग थिंग्स होती हैं जैसे कि प्लांट्स, ये किसके थ्रू ब्रीथ करती हैं? स्टोमेटा के थ्रू। स्टोमेटा जो होते हैं वो बहुत ही छोटे-छोटे जो पोल्स होते हैं आते हैं और ये प्लांट्स में पाए जाते हैं और इन्हीं के थ्रू जो है प्लांट जो है वो ब्रीथ करते हैं। ठीक है क्लास क्लियर, समझ में आया? इस तरीके से आप इस वर्ड में जो डिफरेंट टाइप्स के लिविंग थिंग्स हैं उनमें ब्रीथिंग ऑर्गन्स भी डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के होते हैं, वो डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गन्स की हेल्प से ब्रीथ करते हैं। क्लियर बच्चों? ओके, गुड बाय बच्चों।